नमस्कार, मैं Arpit Suman, Assistant Professor, Mahila College Chaibasa. आज मैं B.Ed सेमेस्टर टू के छात्रों के लिए जो टॉपिक लेकर आई हूँ वो Paper-3 के यूनिट फोर से है, motivation, meaning, definition and source. अभिप्रेरणा, अर्थ, परिभाषा एवं स्रोत। मोटिवेशन एक बहुत ही बड़ा चैप्टर है जिसे एक वीडियो में पूरा नहीं किया जा सकता, तो आज आप लोगों के लिए मोटिवेशन का पार्ट वन है। आइए आज के टॉपिक को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे अर्थ, मीनिंग। अभिप्रेरणा का अर्थ, मीनिंग ऑफ मोटिवेशन। अभिप्रेरणा अंग्रेजी के मोटिवेशन शब्द का हिंदी रूपांतर है। मोटिवेशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के मोटम शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है मूव, मोटर और मोशन, अर्थात गति करना। अभिप्रेरणा जो है वो अंग्रेजी के मोटिवेशन शब्द का हिंदी रूपांतर है। मोटिवेशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के मोटम शब्द से हुई है और उस मोटम शब्द का अर्थ होता है मूव, मोटर और मोशन, अर्थात गति करना। इस प्रकार अभिप्रेरणा के शाब्दिक अर्थ से हमें किसी कार्य को करने या गतिशील होने का बोध होता है। अतः हम किसी भी उत्तेजना को अभिप्रेरणा कह सकते हैं। यह आंतरिक भी हो सकती है और बाह्य भी। इसे हम इस तरह से समझ सकते हैं कि अभिप्रेरणा के शाब्दिक अर्थ से ही यह स्पष्ट होता है कि गति करना, गतिशील होना, और हमारे अंदर किसी कार्य के प्रति कुछ भी उत्तेजना होती है, जो भी उत्तेजना होती है उसे हम अभिप्रेरणा कह सकते हैं। यह अभिप्रेरणा आंतरिक भी हो सकती है, यानी कि हमारे अंदर से स्वयं हो सकती है, जिसे सेल्फ कह सकते हैं, और ये बाह्य भी हो सकती है, यानी कि एक्सटर्नल, हमारे वातावरण के प्रभाव के कारण से ये बाह्य भी हो सकती है। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार अभिप्रेरणा का प्रश्न क्यों है, यानी कि किसी भी बात के लिए हम क्यों कहते हैं, क्यों करते हैं, तो वो अभिप्रेरणा है। जैसे हम भोजन क्यों खाते हैं, प्रश्नों का जवाब क्यों देते हैं। भोजन इसलिए खाते हैं क्योंकि हमें भूख लगती है और अंदर से अभिप्रेरणा होती है कि हमें भोजन करना चाहिए। हम पुस्तक क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि हम अंदर से पुस्तक को पढ़ने के लिए अभिप्रेरित होते हैं। तो इस तरह से हम समझ सकते हैं कि अभिप्रेरणा एक तरह की शक्ति है जिसके द्वारा हम किसी कार्य को करते हैं। परिभाषा, Definition. सीवी गुड के अनुसार अभिप्रेरणा कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया है। Motivation is the process of arousing, sustaining and regulating activity. यहाँ पर सीवी गुड ने कहा है कि अभिप्रेरणा किसी भी कार्य को आरंभ करने, शुरू करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया है। इसे मैं एक एग्जाम्पल के द्वारा आप लोगों को बताना चाहूँगी। जैसे अभी हम लोग लॉकडाउन के इस पीरियड में हैं और टीचर्स को यह इंस्ट्रक्शन मिला है कि आप ऑनलाइन क्लासेस के द्वारा छात्रों को फैसिलिटेट करेंगे। तो हमने आप लोगों को यूट्यूब वीडियो के द्वारा पढ़ाना शुरू किया है। तो इस कार्य को आरंभ करने यानी शुरू करने, जारी रखने, कंटिन्यू रखने और नियमित रखने के लिए अभिप्रेरित होकर के ही हम लोग आप लोगों के लिए यूट्यूब वीडियो को बना रहे हैं। अभिप्रेरणा की परिभाषाओं में अब हम देखेंगे मैकडूगल के शब्दों में। प्रेरणाएं मनुष्य के भीतर की वे शारीरिक और मानसिक अवस्थाएं हैं जो किन्हीं विशेष दशाओं में कार्य करने के लिए प्रेरित करती है। Motives are conditions physiological and psychological in the organism that disposes it to act in certain ways. McDougall के अनुसार यहाँ यह कहा जा रहा है कि जो प्रेरणा होते हैं ये व्यक्ति के अंदर की शारीरिक और मानसिक अवस्थाएं होती है, फिजियोलॉजिकल एंड साइकोलॉजिकल कंडीशंस होती है, जिसके द्वारा कोई भी व्यक्ति विशेष दशाओं में कार्य करने के लिए प्रेरित होता है। जैसे अभी हम विशेष दशा ही मान सकते हैं कि हम लॉकडाउन में हैं और हमें ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग के लिए कहा जा रहा है और हम सुचारू रूप से उसे कर पा रहे हैं। क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि अंदर से एक प्रेरणा है, एक मोटिवेशन है कि हमें ऑनलाइन तरीके से ही टीचिंग लर्निंग के प्रोसेस को करना है, जो विशेष दशा में कार्य करने को प्रेरित करती है। अभिप्रेरणा के स्रोत, सोर्सेस ऑफ मोटिवेशन, जिसमें सबसे पहले है आवश्यकताएं, नीड्स, दूसरा है चालक या अंतर्नोद जिसे ड्राइव कहते हैं, नेक्स्ट है प्रोत्साहन या उद्दीपन, स्टिमुलस, और अंत में है अभिप्रेरक मोटिव्स। अभिप्रेरणा के स्रोत के अंतर्गत सबसे पहले है आवश्यकताएं। सभी प्राणियों की कुछ मूलभूत आवश्यकताएं होती हैं तथा उनका प्रत्येक व्यवहार इन्हीं आवश्यकताओं से अभिप्रेरित होता है। आवश्यकताएं मुख्य रूप से तीन प्रकार की होती हैं। पहला है शारीरिक आवश्यकता, फिजिकल नीड, दूसरा है मनोवैज्ञानिक आवश्यकता, साइकोलॉजिकल नीड, और तीसरा है सामाजिक आवश्यकता, सोशल नीड। हमने यह जाना कि अभिप्रेरणा के स्रोत जिसके द्वारा कोई भी व्यक्ति काम करने के लिए, कार्य करने के लिए अंदर से उत्तेजित होता है, तो वो स्रोत कहलाते हैं। और उस स्रोत में सबसे पहले है आवश्यकता, और आवश्यकता को तीन भागों में बांटा गया है और इन्हीं आवश्यकताओं के आधार पर ही प्रत्येक व्यक्ति अभिप्रेरित होकर के किसी भी काम को करता है। और ये आवश्यकताएं मुख्य रूप से यहाँ बताई जा रही हैं कि शारीरिक आवश्यकता है, मनोवैज्ञानिक आवश्यकता है और सामाजिक आवश्यकता है, जिसके बारे में हम लोग अगले स्लाइड में डिटेल से देखेंगे। पिछले स्लाइड में आप सबने यह जाना कि आवश्यकताएं मुख्य रूप से तीन प्रकार की होती हैं, शारीरिक आवश्यकताएं, मनोवैज्ञानिक आवश्यकताएं और सामाजिक आवश्यकताएं। तो इस स्लाइड में हम देखेंगे कि शारीरिक, मनोवैज्ञानिक एवं सामाजिक आवश्यकताओं के अंतर्गत कौन-कौन सी बातें आती हैं। भोजन, पानी, विश्राम, नींद, काम आदि शारीरिक आवश्यकताएं हैं।
प्रेम, प्रशंसा, आत्मसम्मान, सुरक्षा, स्वतंत्रता, उपलब्धि आदि मनोवैज्ञानिक आवश्यकताएं हैं। सामाजिक मान्यता, प्रतिष्ठा, सुरक्षा, सफलता, सामाजिक मूल्य सामाजिक आवश्यकताएं हैं। व्यक्ति को जब भी कोई आवश्यकता होती है तब उसके शरीर में तनाव या असंतुलन उत्पन्न हो जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप वह क्रियाशील हो जाता है, वो एक्टिव हो जाता है उस चीज़ को प्राप्त करने के लिए जो उसकी आवश्यकता है, उसे पाने के लिए। जैसे भूख लगने पर व्यक्ति को क्या चाहिए? भोजन चाहिए, और भोजन प्राप्त करने के लिए वो एक्टिव हो जाता है। जब आपको भूख लगती है तो आप क्या करते हो? खाना बनाते हो, या घर में किसी ने खाना बना दिया है तो उसे आप चाहते हो कि आपको मिल जाए, अंदर से आप एक्टिव होकर के काम करते हो, आपके अंदर एक अभिप्रेरणा आती है कि आपको खाना खाना है। और जैसे ही खाना मिल जाता है तो उसकी क्रियाशीलता और उसका जो शारीरिक तनाव है वो भी समाप्त हो जाता है। तो इस तरह से मनोवैज्ञानिक आवश्यकता को पूरा करने के लिए जैसे प्रेम, प्रशंसा, आत्मसम्मान, सुरक्षा, स्वतंत्रता, इन सबको पूरा करने के लिए भी अंदर से एक मोटिवेशन होता है कि हम उस चीज़ को पूरा करें। सामाजिक मान्यता, प्रतिष्ठा, सुरक्षा, सफलता, इन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भी अंदर से एक तनाव, असंतुलन हो जाता है, जिसे पाने के लिए एक अदृश्य शक्ति अंदर से काम करती है। तो इस तरह से हमने देखा कि अपनी आवश्यकता को पूरा करने के लिए हम विशेष रूप से कोई कार्य करते हैं। अभिप्रेरणा के स्रोत में दूसरा पॉइंट जो है वो है चालक, ड्राइव। व्यक्ति की आवश्यकताएं उनसे संबंधित चालकों को जन्म देती हैं, जैसे भोजन की आवश्यकता से भूख चालक तथा पानी की आवश्यकता से प्यास चालक उत्पन्न होता है। देशिल के शब्दों में चालक शक्ति का एक आदि स्रोत है जो मनुष्य के अंगों को कार्य करने के लिए बाध्य करता है। Drive is an original source of energy that activates the human organism. व्यक्ति की जो भी आवश्यकताएं होती हैं चालक उसी से संबंधित होता है। जैसे भोजन की आवश्यकता से भूख चालक यानी कि हंगर ड्राइव तथा पानी की आवश्यकता से प्यास चालक यानी कि थर्स्ट ड्राइव उत्पन्न होता है। यहाँ पर देसिल ने बहुत ही स्पष्ट तरीके से बताया है कि चालक जो है वो एक शक्ति है, ओरिजिनल सोर्स ऑफ एनर्जी है, जो मनुष्य के अंगों को कार्य करने के लिए बाध्य करता है। जैसे हमें भूख लग रहा है तो हम बैठे-बैठे कभी भी अपने भूख को समाप्त नहीं कर सकते हैं, इसके लिए हमें कुछ कार्य करना होगा, अपने अंगों को संचालित करना होगा। हमें प्यास लगती है तो बैठे-बैठे हम प्यास को नहीं मिटा सकते हैं, इसके लिए हमें कुछ कार्य करना होगा, अपने अंगों को संचालित करना होगा। तो जब भी हमें अपनी आवश्यकता की पूर्ति करनी होती है तो वहाँ पे ड्राइव की ज़रूरत होती है, चालक की ज़रूरत होती है, जिसके द्वारा हम अपनी आवश्यकता को पूरा कर सकते हैं।
अभिप्रेरणा के स्रोत के अंतर्गत तीसरा पॉइंट है प्रोत्साहन या उद्दीपन, स्टिमुलस। आवश्यकता की पूर्ति हेतु जो परिस्थितियां और क्रियाएं आदि साधनों का कार्य करते हैं उन्हें प्रोत्साहन या उद्दीपन कहा जाता है। जैसे भोजन से भूख आवश्यकता की पूर्ति होती है, अतः भूख चालक के लिए भोजन उद्दीपन है। आवश्यकता, चालक एवं उद्दीपन के उपयुक्त अर्थ से यह स्पष्ट होता है कि इन तीनों में आपस में संबंध है। हम ये जान रहे हैं कि अपनी आवश्यकता को पूरा करने के लिए जो परिस्थिति होती है, जो एक्टिविटीज होते हैं, वो साधन का कार्य करते हैं और उन्हीं साधनों को प्रोत्साहन या उद्दीपन कहा जाता है। जैसे भोजन से भूख आवश्यकता की पूर्ति होती है और भूख चालक के लिए जो भोजन है वो उद्दीपन है। आवश्यकता चालक को जन्म देती है और चालक बढ़े हुए तनाव की एक दशा है जो प्राणी को क्रिया करके, कार्य करके या व्यवहार के द्वारा आगे की ओर अग्रसर करता है, बढ़ाता है। और जो उद्दीपन होता है, स्टिमुलस होता है, वह कोई वस्तु होती है। जैसे भोजन यहाँ पे उद्दीपन है जो आवश्यकता को संतुष्ट करती है। भोजन उद्दीपन है और आवश्यकता है कि आ, वो भूख को दूर कर रहा है, उसे संतुष्ट कर रहा है। तो इस तरह से ये क्रिया होती है और इस क्रिया के द्वारा चालक की शक्ति को कम कर देती है, यानी कि हंगर ड्राइव को, भूख चालक को कम कर देती है। तो इस तरह से यहाँ पर यह स्पष्ट है कि आवश्यकता, चालक और उद्दीपन ये तीनों एक दूसरे से संबंधित हैं, एक दूसरे के साथ इनका प्रगाढ़ संबंध है। अभिप्रेरणा के स्रोत के अंतर्गत चौथा पॉइंट है अभिप्रेरक मोटिव्स। अभिप्रेरक में आवश्यकता और चालक के साथ साथ लक्ष्य के भाव का भी समावेश होता है। अभिप्रेरक एक व्यापक शब्द है जिसके अंतर्गत उद्दीपन, स्टिमुलस, चालक, ड्राइव, तनाव, स्ट्रेस, आवश्यकता, नीड्स एवं लक्ष्य, गोल आदि सभी आ जाते हैं। यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि अभिप्रेरक जो मोटिव्स होते हैं वो बहुत व्यापक है, क्योंकि इसके ही अंतर्गत उद्दीपन, चालक, तनाव, आवश्यकता एवं लक्ष्य सभी आ जा रहे हैं। अभिप्रेरकों को ऐसी आंतरिक दशाएं, शक्तियां माना जा सकता है जो व्यक्ति को निश्चित लक्ष्यों की ओर प्रेरित करती हैं। Motives can be regarded as those internal conditions or forces that tends to impel individual towards certain goals. यानी कि ये जो अभिप्रेरक होते हैं, मोटिव्स होते हैं, ये आंतरिक दशाएं हैं, इंटरनल कंडीशन है, इंटरनल फोर्सेस है, जिसके द्वारा व्यक्ति अपने लक्ष्य तक, गोल तक पहुंच सकता है।
इसे आधारभूत आवश्यकताओं से उत्पन्न होने वाली शक्तियां भी कह सकते हैं। जो भी हमारी आधारभूत आवश्यकताएं हैं, बेसिक नीड्स हैं, उसको पूरा करने के लिए अंदर से जो शक्तियां आती हैं उसे अभिप्रेरक कहते हैं। और उन शक्तियों के द्वारा ही हमें एक डायरेक्शन मिल पाता है, एक दिशा मिल पाता है और उसको हम लोग पूरा कर पाते हैं। जैसे हमें भूख लगता है, हमारी आवश्यकता है, उसके लिए हंगर ड्राइव होते हैं, हम शारीरिक रूप से कार्य करते हैं, अपने मांसपेशियों को एक्टिवेट करते हैं। उसके बाद स्टिमुलस होता है, जो एक बाह्य वस्तु होता है, जो भोजन है वो हमारा स्टिमुलस है, और उसे पाने के लिए जब हम अंदर से काम करते हैं, अंदर से शक्ति आती है, तो वही है आपका मोटिव्स। आज के लिए इतना ही आप लोगों को बताना चाहूँगी। Thank you, धन्यवाद।